प्रेयर और फादर यानि कि एक पिता की प्रार्थना इसमें थोड़ी सी स्टोरी हम आपको फिर से समझा देते हैं ये लेसन को हम पढ़ा चुके हैं इसमें ये बताया था कि एक राजा था बाबर उसका बेटा था तो उसका बेटा बहुत जादा बिमार था बाबर उसको देख करके बहुत चिंतित रहता था फिर उसने भगवान से प्रार्थना की कि है भगवान मेरे बदले में मेरे बेटे को ठीक कर लिए तो भगवान ने क्या किया उसकी प्रात्ना को सुकार कर लिया और उसका बेटा ठीक हो गया था और पिता की डेथ हो गया था तो यानि कि इसमें ये बताया है कि ये जितने भी पिता जी होते हैं पापा होते हैं वो अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं अगर वो डाटते भी हैं, तो हमको हुपो समझना चाहिए कि वो हमारे भले के लिए डाट रही है। इसलिए हमें पापा से कभी लड़ाई नहीं करनी चाहिए, उन्होंसे पुस्सा नहीं दिखाना चाहिए। ठीके, और सच्चे मंसे अगर आप ईश्वर से कुछ भी मांगेंगे, तो आपको मिले था। तो हमने यह आपको word meaning करा दी थी, आज हम आपको potions one word exercise कराएंगे। पहला है, आणसर एंट one word, आणसर एंट one word पहला है, तो हम तो दोाँ खर प्याँ है, रो अझंवा है आपको प्याँ है, रो दिखाएंगे। वोचन इपार एंटोंत प्याँ हैं इंट उन्ट करेएंगे। बाबर, बाबर हमारे भारत देश में एक राजा था बाद्शार। दूसरा है, हूँ, पैल, सिख, कौन बिमार पड़ा? उसका बेटा हुमाई ही। आफ दूस्ञा है, दूसरा है, ओवाउ सुद्णार वाउस्द्ण। नत लख और बस्तिंग, बाद है, हूँ, आफ बलस्त, लख शरांम असरा बाद आप रस। स्वाप काईगा फ्लैश छॉथा है भू एक्सेप्टिंग दा प्रेयर अफ बाब तो आपका आएगा बाब अजब किसने उनकी प्रात्ना स्विकार की तो भगवान ने उनकी प्रात्ना स्विकार की अब आंसर दे फॉलिएंग पोशेट शॉट में आएग तराने जा जा जाएगा पहला पोशेट है वस बाब वस बाब Question 2. What happened to Imayu? हिमायू की हेल्थ को क्या हुआता? तो इसका अंचर है, हिमायू, सेल, सिख, यानि की हिमायू विमार हाद. अब है question number 3. Which hope was not there? तो इसका अंचर है, हिमायू. तो या हुआता? वास नो हो अफ इस सर्वाइब। मतलब हिमायू का था कि वो जिन्दा नहीं रह पाएगा। पॉस्चिन नम्र पोर। वेर देट बाबर नील डाम। यानि कि बाबर तहां पे डील डाम। तहां खुटिय के पर बैठा था हो। यानि कि बाबर नील डाम। नील डाम। नील डाम। और दा सिंग। स्ट्रिंग्स। यानि कि वो अपने विमार राजकुमार के पास बैठा था। अब है आपका माश दी फॉलॉइंग। इसमें अपोजिट बताना है। अपोजिश्टू इसमें ऋपिए। राइट आपोजिटू राइट अपोजिटू आपोजिटू इसमें आपोजिटू को कुछआए। इसमें वो आपोजिटू हेट का श्या होगा याओ। लोव दूसरा है Rejected Rejected का क्या होगा Accepted तीसरा है Healthy Healthy का क्या होगा opposite है Sick Opposite मतलब होता है Repreate चौटका है Dishonest तो इसका होगा Sincere पांचका है Still Still का क्या होगा Move अब इसके बाद What do we use? Question का answer करेंके Fourth है What do we use? यानि की हम किस जगे पे क्या चीजों का इस्तमाल करते हैं? जैसे पैरा question है What do we use to walk? मतलब हम चलने के लिए अपनी बाडी का कौन सा पार्ट यूज करते हैं? तो हम याँ पे लिखेंगे Left हम पैरों से चलते हैं अब दूसरा के हमारा What do we use to speak? हम बोलने के लिए की सा इस्तमाल करते हैं? T T जो माउंट में होता है कीसरा के आपका What do we use to see? हम देखने के लिए किस चीज का इस्तमाल करते हैं? आँखों से तो होगा हमारा Eyes अब चौत्वा है आपका What do we use to write? लिए के लिए हम लोग किस का इस्तमाल करते हैं? Handle का आपका आज इंग्लिश का ये चैप्टर पूरी एक्सरसाइस कतम हो गई है इसको आप अपने इंग्लिश की कॉपी में पूरा काम कंप्लीट कर लीजेगा कल हम नेक्स चैप्टर पढ़ाएंगे गुर्पी